हेलो फ्रेंड्स, मैं फिर से लेके आ गई हूँ छोटे छोटे कुछ किचन ट्रिक्स एंड हैक जो किचन के काम हो घर के काम हो जाएँगे बहुत ही ज़्यादा आसान। चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, यहाँ पर पहला ट्रिक्स है जो हम पिन को लेकर के अक्सर हम साड़ी या दुपट्टे में पिन लगाते हैं तो अक्सर ऐसा होता है पिन जो है फंस जाता है कुछ इस तरह से, जिससे साड़ी भी फटने का डर रहता है और ब्लाउज़ भी फटने का डर रहता है। तो इस तरह से आपको क्या करना है कि जो अब आप पिन लगाएँ तो आप यहाँ पर लीजिए छोटा सा पेपर। ये पेपर कोई भी आप ले सकते हैं। तो ये न्यूज़पेपर है जो सबके घर में होता है, तो इसको छोटा सा टुकड़ा है। ये ट्रिक अपनाएँगे ना तो आपको जो ब्लाउज है, साड़ी है, फंसता है तो बिल्कुल भी नहीं फंसेगा। और इस तरह से पिन में आप लगा दीजिए नीचे की तरफ, तो ये देखेंगे जब आप इन्हें पिनअप करेंगे ना सूट में या फिर दुपट्टा में या फिर आप साड़ी पहन रहे हैं तो साड़ी में, तो ये बिल्कुल भी नहीं लगेगा और ये फंसेंगे नहीं। ये भी बहुत ही बढ़िया ट्रिक्स है, तो आप अपना सकते हैं। आप देख सकते हैं जब यहाँ पर ये क्या होता है, जब हम यहाँ पर कागज़ लगा लेंगे तो ये रोक लेता है, तो ये जो है पिन फंसता है ना तो ये फंसेगा नहीं। तो ये ट्रिक अपना सकते हैं। चलिए नेक्स्ट ट्रिक देख लेते हैं। तो यहाँ पर टेप कर लेकर के फ्रेंड्स, हम टेप यूज़ करते हैं घर में किसी काम के लिए, तो अक्सर हम ऐसे रख देते हैं। तो मैं तो ऐसे अभी राउंड्स कर लिए, अब मैं आपको बताऊंगी कि आप कैसे टेप को आसान तरीके से ढूंढ सकते हैं, कहाँ से आपको, जहाँ से आपको निकालना है। ऐसे हम इसे चिपका देते हैं तो पता नहीं चलता है कि ये कहाँ गए और इन्हें हम ढूंढते रहते हैं, बहुत टाइम लगता है मिलने में। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर लेना है पिन, जो सेफ्टी पिन है, और यहाँ पर पिन को इस तरह से टेप में लगा दीजिए। तो टेप जहाँ से आप कट किए रहेंगे वहाँ ये पता चल जाता है और आपको ढूँढने में नहीं पड़ेगा और इसे निकालने में बहुत आसान रहता है। तो नेक्स्ट आइडिया है फ्रेंड्स, यहाँ पर करी पत्ता को लेकर के है। अक्सर कभी ऐसा होता है सबके पास करी पत्ता का जो पेड़ होता है नहीं लगाए होते हैं, हम ऐसे ले आ लेते हैं, तो उन्हें क्या होता है इस तरह से हमें कहीं मिल जाता है, हम तोड़ लेते हैं और लाते हैं तो वो सूखे हो जाते हैं। तो आपको क्या करना है कि एक हफ्ते तक मेंटेन रहे। आप यहाँ पर कोई भी ग्लास लीजिए, ग्लास में पानी डालिए, पानी में इसे डाल दीजिए। इसका जब स्टिक जो है हरी भरी रहेगी तो इसके जो लीव्स हैं हरे भरे रहेंगे। तो ये भी ट्रिक अपना सकते हैं, पानी चेंज करते रहिएगा एक दिन बाद। और फिर उसके बाद यहाँ पर कोम को लेकर के फ्रेंड्स, अक्सर ऐसा होता है कोम जो है, कोम में चिपचिपापन आ जाता है, चिपकने लगता है कोम, और कोम जब करो तो बाल भी बहुत टूटता है। तो आज आपको मैं बताऊंगी कि आप आप अपने कोम को ड्राई कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पर लीजिए कोई भी टेलकम पाउडर, आप कोई भी ले सकते हैं, कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं, और टेलकम पाउडर इसमें हम अच्छे से छिड़क देंगे। इस तरह से सारे कोम, जितने भी कोम हैं आपके चिपचिपा रहे हैं या फिर बाल, आप बाल इससे झाड़ रहे हो तो आपको बाल चिपचिपाने लगते हैं, तो आप इस तरह से कोम में पाउडर डाल करके रब कर दीजिए और इसमें देखेंगे इसमें ड्राइनअप आ जाएगा अपने आप।
और ये सूख जाएँगे। ये भी बहुत ही बढ़िया आइडिया है, तो ज़रूर ट्राई करिएगा। आप कोम आपकी अगर गंदी है या फिर चिपचिपी है तो आप इस ट्रिक को अपना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा इजी है और बहुत छोटे छोटे ट्रिक्स हैं जो हमें नहीं पता होता है और बहुत काम के होते हैं।
और
ये देखिए कोम जो है अच्छे से ड्राई हो गए, क्लीन हो गए। तो आप इस तरह से कोम को मेंटेन रख सकते हैं। जब कंघी अच्छे से मेंटेन रखेंगे तभी जो है आपके बाल बिल्कुल नहीं झड़ेंगे, डस्ट वगैरह नहीं जाएगा। तो ये भी आइडिया बहुत अच्छा है, ज़रूर ऐड करिएगा। और नेक्स्ट आइडिया है फ्रेंड्स, यहाँ पर बर्तन को लेकर के है, पूजा का बर्तन हम भगवान के लिए यूज़ करते हैं। तो कभी ऐसे जैसे हफ्ते में नहीं हमने साफ़ किया, डेली तो वॉश कर लेते हैं, हम तो डेली साफ़ करते हैं, तो मेरा इतना चमक रहा है।
इसको साफ
साफ़ करने के लिए हम यहाँ पर एक टेबल स्पून गेहूँ का आटा लेंगे और एक चम्मच हम यहाँ पर लेंगे कोई भी डिटर्जेंट पाउडर ले लीजिए। इसी के साथ एक नींबू का रस लेंगे। नींबू का रस नहीं है, नींबू नहीं है तो आप वाइट विनेगर या फिर इनो भी ले सकते हैं। यहाँ पर आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फिर उसके बाद थोड़ा सा पानी डालकर ड्राई हम इसे कर लेंगे, मतलब हल्का सा इसका ड्राई रहेगा और इस तरह से मिक्स कर लेंगे। तो अब हमें क्या करना है, जो बर्तन गंदे हैं अब हाथ की हेल्प से इस तरह से मिक्स करेंगे और जितने बर्तन गंदे हैं इस तरह से हमें कटोरी और सारे बर्तन को साफ़ कर लेना है। ये देखिए जैसे जैसे ये क्लीन होते जाएँगे, मतलब जैसे जैसे ये ये क्लीन होंगे, इसका जो कालापन है ना ये सारे आटे में आ जाएगा। तो आप इस तरह से देखिए, इसके साइन अप देखिए, हम हम मांजते ही रहते हैं, हम इस तरह से बर्तन जो है भगवान के क्लीन करते रहते हैं, तो इसलिए मेरा बहुत ज़्यादा गंदा नहीं है। तो आप इस तरह से गंदे से गंदे बर्तन जो है आप क्लीन कर सकते हैं। दीपावली आ रही है, आप इस तरह से फटाफट क्लीन कर सकते हैं गंदे से गंदे जो बर्तन हैं आप एक चम्मच आटा से। तो यहाँ पर हम सारे बर्तन को इसी से बिना किसी हम यहाँ पर ब्रश का नहीं यूज़ करेंगे, स्क्रब का नहीं यूज़ करेंगे, सिर्फ हाथ से हमें इसे सारे बर्तन को चमकाना है। तो देखिए जहाँ जहाँ हम जैसे जैसे इसे आटा लगा रहे हैं वैसे वैसे ये बढ़िया से छोड़ जा रहे हैं।
तो ऐसे सारे बर्तन हम।
साफ़ कर लेंगे। तो देखिए जैसे हमने आरती करने वाला मांझा बहुत ज़्यादा काला हो रखा था, बहुत ज़्यादा, तो उसका पूरा जो है छूट गया है आटा जो है। इस तरह से हमने सारे बर्तन को साफ़ कर लिया है। अब इन्हें हम धो लेंगे। धोने के बाद देखिए मेरा बर्तन जो है कितना पहले गंदा था, काला था, अब कितना साफ़ हो गया। तो आप भी इस तरह से दीपावली आ रही है या फिर आप किसी भी सीज़न में जब भी आप भगवान के बर्तन, पीतल तांबे के बर्तन साफ़ करें, एक चम्मच आटा से इस तरह से साफ़ कर सकते हैं। बिल्कुल नया आइडिया है, नो फेक वीडियो है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक से सब्सक्राइब करें। Thank for watching.